बिहार में लगातार बारिश के कारण पटना में Ganga का जल स्तर भी बढ़ता जा रहा है। देखिए, इस वक्त हम पटना के गाय घाट के पास हैं और गाय घाट के पास भी नज़ारा कुछ इस प्रकार है कि Ganga का जल स्तर देखिए, जो Ganga कुछ दूर दूरी पर रहती थी वो Ganga दम सट चुकी है। और ये देखिए, लोग अभी भी वहां पर हैं, क्योंकि Ganga में काफी तेजी से जो जलस्तर है वो बढ़ रहा है। राजधानी पटना की बात करें तो बीते 24 घंटे में लगातार झमाझम बारिश हुई है। बिहार के कई जिलों में भी जो नदियां हैं वो उफान पर हैं और राजधानी पटना का भी नज़ारा देखिए इस प्रकार है। देखिए कितनी तेजी से बहाव जो Ganga का है वो देखने को मिल रहा है और आप उसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि आखिर जल स्तर कितनी बड़ी है। कहीं ना कहीं पटना में भी खतरा जो है वो मंडरा रहा है। देखिए लोग कोने पर बैठे हैं, बैठकर जो है वहीं पे बैठकर अपना काम कर रहे हैं। और अगर हम बात करें तो उस साइड के भी कई लोग जो Ganga के उस पार रहते हैं वो भी अब इधर धीरे-धीरे आने लगे हैं, क्योंकि उनका घर जो है वो डूब चुका है। और बिहार के अधिकांश जिलों में लगातार वर्षा के कारण नदियों के जल स्तर वृद्धि होती जा रही है। कुछ-कुछ स्थानों पर नदियां खतरे के निशान से ऊपर बहने लगी है, कई जगहों पर यह खतरे के निशान को पार करने वाली है। बात करें राजधानी पटना में Ganga के जलस्तर में तेजी से वृद्धि दर्ज की जा रही है। पिछले 48 घंटों में दीघा घाट पर 111 सेमी पानी बढ़ा है और गांधी घाट पर जलस्तर में 85 सेंटीमीटर की वृद्धि हुई है। जलस्तर बढ़ने से निचले इलाके में पानी फैलने लगा है। कुर्जी के बिन टोली में भी इस कारण आवागमन अवरुद्ध हुआ है। और ये गाय घाट का नज़ारा हम आपको दिखा रहे हैं कि कितनी तेजी से Ganga का जलस्तर जो है वो बढ़ रहा है। लगातार जिला प्रशासन के तरफ से भी लोगों को सतर्क किया जा रहा है। नाव के परिचालन पर कहीं ना कहीं रोक भी लगा दी गई है। जो एनडीआरएफ या फिर एसडीआरएफ की नाव है वही सिर्फ नजर आती है। उसके बाद कोई भी प्राइवेट बोट, अगर पैसेंजर वाले जो बोट होते हैं जो इस साइड से उस साइड लोगों को लेकर जाते हैं, तो वो बोट्स नहीं नजर आ रही है। और देखिए तस्वीरों में कि Ganga का जल स्तर जो है वो कितना बढ़ता जा रहा है। ये हाजीपुर पुल है और हाजीपुर पुल के ठीक नीचे से हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं गाय घाट के पास से कि जो जलस्तर है वो लगातार बढ़ रहा है। अगर इसी तरीके से बारिश लगातार होती रही तो कहीं ना कहीं राजधानी पटना पर भी खतरा जो है वो मंडराने लगेगा, क्योंकि हर दिन इस तरीके से बारिश पटना को भी खतरा के निशान से ऊपर दर्शाता है और इसी तरीके से बारिश कहीं ना कहीं पटना वालों पर भी खतरा मंडरा रहा है। तो अब देखने वाली बात यह है कि जिस तरीके से बारिशें लगातार हो रही है, क्या बारिश कम होगी? क्या ये जो खतरा जो मंडरा रहा है पटना वालों पर, वो खतरा भी कम होगा? बहरहाल इस खबर में बस इतना ही। अगर आपने अब तक live cities को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्द से live cities को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।